मस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका आप देखाएं फार्च न्यूस इंडिया में हूँ साथ आए ने से डालते हैं आगे के प्रमुक्स सहाचा रुप रहा हूँ वारार्सी में अधिवक्ताव थांच समिती के अधिवक्ताव ने सुभास चन्र बोस की जयनती धुंधान से मनाया। वारार्सी के कचहरी में और यहाँ पे सुभास चन्र बोस की जयनती मनाने का तयारियां चल रहा है तो आईए इस कारेक्रम के बारे में हम जांकारी देते हैं। कि जयनती में चल रहा है तो जब यहां जब यहां पे सिवेश लगाते हैं। जितमें अधिवक्ता बर्चल के सालेते हैं। जो कि आप देख सकते हैं कि हमें फुरा बर्व करुते दिये खासिदी है। और इतमें हमारे मुक्त अधिदी यह विगेडियर कुंपु बैंपरा साहब है। जो कि बारव बीस कार्मी में बसकोन आया है कि बारव बीस कार्म बटाई है। और कुछ बताना चाहेंगे, आप वकिल साथ को बताना चाहेंगे इसके बारे। नेता जी सुभाज चंद बोश जी ही देश के असली नायक है। और उन्हों ने ही इस देश को अजादी दिलाई है। इसलिए हम लोग नेता जी की जैनती को बड़ो द्हुम धाम से और फरसोलास के साथ मनाते है। देखा कि सुभाज चंद बोश जैनती की द्हुम से तैयारियां चल रही है। तो आपने ये देखा कि वकिल साब ने ये कहा कि जिस चुभाज चंद बोश जी कुरूँ उनको इतिहास के पन्नों में छुपा दिया गया। तो उन इतिहास के पन्नों को जनता के सामने लाना चाहिए। वरारसी में 21 जनवरी से हो रहे भारतीय प्रवासीय सम्मेलन में काशिक योलोकिक द्रिस्य में कुद्रत के वरुर्देयों ने 22 जनवरी की रात्री में भांग डाल ही दिये। गरत चमक के द्वारा हुए हलके बारिश से खोड़ी बाधा तोद पन्फूइद पर श्यासन प्रश्यासन के चाप चौबाद विवस्ता से किसी भी प्रकार की व्यास्था बिगर्दे ने हुपाया। वरारसी से हमारे समभातर सुर्य प्रकास की रिपोर्ट। मौजूद है इस समय हम चानमारी जहां से कुछा चंद कदम के दूर्टे प्रवास्यों का एंट सीजी बना हुआ है। सुबह से ही गुदाबादी हो रही है बाली का मौसम है लेकिन इस तो में आप देख सकते हैं सुर्द होआ नगल चुके हैं। तो आईए हम देखते हैं चलखती प्रवास्यों के लेकिन इस समय सुर्द देखा ने अपनी आखे घुल दी है। हलांकि प्रवादी का कोई खास प्रवाओं यहां नहीं है क्योंकि यहां की ब्युदाबादाए चान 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 की नहीं है। लाल भैरों मंदिर कंतिक विंध्याचल मिर्जापूर से महंत नागा बालत गिरी के 40 साल के तपस्या के बाद एक चैलीन बनाया जो कि अच्छे धंस से उनका बाल मुंडन तब उन्हें नया वस्त्रधान कराया गया सिस्या का नाम नंदिनी गिरी रखा गया जो कि देश व अच्छा जा नागे के समचार जा गया खेए च्छोटे से ब्रेक के बाल शाशी काल जी मैं गुरलाल सिंग वरोला बियोरो पंजाब फास्ट नूज इंडिया चैनल वल्लों सारे नों हैपी न्यू एर हैपी लोडी हैपी मक्कर सकरांती तो इलावा तांतां शिरी गुरु गुरुबेंद सिंग सेब जी दिये प्रकाश दिर्दियां सब नों बहुत बहुत मवारकां दिन दा हाँ ते नाल ही मैं गल करता हाँ फास्ट नूज इंडिया चैनल दी इस दे सब्सक्राइबर बनो नविया ताजा खबरां सुनो फ्री विच गिफ्ट तो इलावा इंशोंश भी पाओ और इस पूरे पंजाब इस दे रिपोर्टर ब्यूरो बनो तांके ऑनल समय विच प्रिष्टाचार नूँ खतम किता जा सके इस चैनल देनाल जुड़के तुसी एक हजार तो लेके एक लग तक दी सेल्दरी भी प्राप्त कर सकते हो सो मैं आज जिरूर्थ है सानू प्रिष्टाचार नूँ खतम कर दी सो मैं हे बेंती कर दा मेरे नल जुड़ो पूरे पंजाब विच पूरे पार्त विच सड़ाई चैनल चल रहा है मैं दोवारा फिर सार्यान हूं बहुत बहुत मुबारका दिन दा हां शाशी का थेंक्यू जी मिर्जापूर के के बीपीजी कॉलेज में छातर संग अध्यक्ष प्रकृति मिश्रा के दौरा और श्कूल प्रसासन के दौरा किसी बात को लेकर अन्बंध हो गए जिसमें प्रकृति मिश्रा ने कॉलेज के एक कमरे में जाकर आग लगाने की कोशिस की जिसके बाद मौके पर पुलिस ने प्रकृति मिश्रा को जिला मंडली अस्पताल ले गया और वहां उसका उपचार हो रहा है चात्रों के दोरा जिला मंडली अस्पताल के बाहर धरना प्रदर्शन किया जा रहा था लेकिन उसी में से एक सलीम नाम के चात्र ने अपने हाथ की नस्थ काड़ी जिसके बाद उसको तुरंट जिला मंडली अस्पताल ले जाया गया और वहां उसका उप्चार चर रहा है। जाके वहां भी आग लगा लिए फिर जाके छाइसंग भवन में उसमें कमरा बंद करके आग लगा लिए अपने आपके। हासिल करने लेकिन आर्थिक आजादी अभी बाकी है। विदेशी कमपनियों के आर्थिक रूप से देश को बच चाना है। चोटे बच्चों से लेकर के जिंदगी की जरूरत का हर परिधान, हर वस्त्र वो इस पतंजली परिधान के एक स्टोर में मिलेगा। यहाँ अपने आप में एक बहुत बड़ी सुरुवात की है पतंजली ने। लगबग साथ लाख करोण पैसे ज्यादा का यह टेक्स्टाइल का मार्केट है। ब्रेंड्स के नाम पर इसमें विदेशी कमपनियों का कबजा था। बाकी अनब्रेंडेड कपड़े मिलते थे। और उसमें भी इतनी चोरी चकारी होती थी कि आदमी असली और नगली का भेद नहीं कर पाता था। पैतंजली ने यहाँ एक बहुत बड़ी सुरुवात की है। लगबग दो वर्ष तक हमारे सो से ज़्यादा टोप प्रोफेशनल्स ने भाई केन सिंग जी के नेत्रितों में इन सारे परिधानों को एक सुरूप दिया। मैंने डिजाइन हमारा है मेनत देश के कलाकारों के कारीगरों की है। देश के होनर का और देश के संस्कृति सभ्यता संस्कारों का इसमें हमने देश के सभाव का ध्यान रखा है। और इसके साथ ये एक नया संसार जो आप आपने आखों से देख रहे हैं यहाँ पर एक छप के नीचे पूरे भारत की वेशभूशा को यहाँ पर हमने सजाया है, संजोया है तो आप स्वदेशी के सम्मान और स्वाविमान का वैसे भी अब एक तो हार हम हर वर्ष गणतंत्र दिवस वतंत्रता दिवस मनाते हैं, लेकिन आजादी के इन सत्तर वर्षों में राजनेतिक आजादी तो हमने हांसिल कर ली, लेकिन आर्थिक आजादी अभी भी एक सफना है, हम आर्थिक आजादी को जमीन पर उतार रहे हैं और विदेशी कंपनियों के आर्थिक लूट और गुलामी के श्रीयंत्र से देश को बचा रहे हैं आर्थिक आजादी के साथ देश को शिक्षा की आजादी मिले इसलिए भारती शिक्षा बोर्ड को हमने एक बहुत बड़े सुरूप में सरकार के सामने रखा और मुझे विश्वास है अभी मोदी जी से अमीजी से और जावडेकर जी से मेरी मुलाकात वी मुझे विश्वास है कि मैकाले की शिक्षा पद्धते का एक स्रेश ट्रिपकल भारती शिक्षा बोर्ड के रुप में मिल जाएगा उसका भी अभी आगाज होगा विदेशी भाशा से विदेशी शिक्षा पद्धती से विदेशी चिकित्सा पद्धती से विदेशी खेती से विदेशी संस्कृती सब्वेता से विदेशी संस्कारों से हमको उस विदेशी गुलामी से संस्कृती गुलामी से हमें मुक्ती मिले इसके लिए ये पतंजली का आर्थि नेता जी सुवास चंद्रबोस की जहिंती पर उत्रप्रदेश का मेरट के बाद ये दूसरा अलिगड में पतंजली परिधान का स्वदेशी के स्वाविवान के साथ एक छत के नीचे साड़े तीन हजार से ज़्यादा SKU के टैक स्टाइल के योगा और स्ट्स के साड़े तीन हजार से ज़्यादा ऑप्सन यहां पर मिलेंगे और विदेशी कम्पनियों की तुलना में लगबग 2-3 गुना सस्ता और हर क्वालिटि परामिटर पर जितने वी विदेशी कम्पनियों से ज़्यादा स्रेश्ट यहां पतंजली परिध अपने परंपरागत मुल्यों और संस्कारों का ध्यान रखते वे आधुनिक फैशन का भी उसमें समावेश करते वे अध्यों वेस्टन से ले करके और अपने परंपरागत परिश्चार आए कुछ खास ख़वरों के लिए योही बने रगिए पाशनुज इंडिया के साथ अपास ख़वरों के लिए ले करते वे भी अध्यों पर ख़वरों के समावेश करते रहा झाला दोनीका भी उसमें समावेश खपता परंपरागत पर दो करते अवे इंडिया को करते रहादे।